आईट्यार फाइल करने की डेडलाइन बढ़ी फिर भी लगेगी पैनलजी जानिए आप पर कितना लगेगा चार्ट इंकम टेक्ट डेडलाइन बढ़ने का मतलब ये नहीं है कि आपको दंडात्मक ब्याज चार्ट से रहत मिल गई है जिसका भुकतान सेल्फ असेस्मेंट टेक्स या एडवांस टेक्स के के केस में आउटस्टेंडिक टेक्स लाइबल्टी के मामले में जरूरी होता है खबर के मताबिक दरसल इंकम टेक्स एक्ट 1961 के तीन सेक्शन 234A, 234B और 234C के तहर्ट टेक्सपेर्स को बकाया टेक्स पर इंटरस्ट देना जरूरी होता है अगर उसे इंकम टेक्स रिटर्न दाखिल करने में देरी होती है सेक्शन 234A के मताबिक ITR फाइलिंग में देरी पर बयाज लगता है माल लीजिए कि ITR फाइल करने की आगरी तारीक 37 जुलाई 2021 है और आपनी 6 अगस 2021 को फाइल किया तब ऐसे केस में बकाया टेक्स अमाउंट पर हर महीने एक परसन के हिसाब से बयाज लगेगा इस मामले में पूरे एक महीने का बयाज चार्ज देना होगा यानि 6 दिन की देरी को पूरे एक महीने की देरी माना जाएगा किस पर लगेगी इंटरस्ट पैनल्टी हाना कि सेक्शन 234 से के तहत उन टेक्स पियर्स को रहत मिलती है जिनका सेल्फ असेस्मेंट टेक्स एक लाक रुपई तक है लेकिन अगर टेक्स लाइबिलिटी एक लाक रुपई से जादा है उन्हें देरी पर बयाज देना होगा इसलिए भले ही इंकम टैक्स रिटर्न भढ़ने की डेडलाइन 30 सितंबर हो अगर आपकी टेक्स लाइबिलिटी एक लाक रुपई से जादा है तो आपको अगस्त और सितंबर के लिए एक परसेंट के हिसाब से इंटरस्ट देना होगा माल लीजे कि डेडलाइन 30 सितंबर के बाद भी आगे बढ़ती है तो उसे भी एक परसेंट के हिसाब से इंटरस्ट देना होगा आपको बता दें कि इंकम टेक्स एक्टे 1961 के सेक्शन 200 आज के मताबिक अगर किसी साल किसी व्यक्ति की टेक्स देनदारी 10,000 रुपई या इससे जादा हो जाती है तो उसे एडवांस टेक्स चुकाना होता है अगर वो ऐसा करने में नकाम रहता है तो सेक्शन 234B के तहट हर महीने 1% के हिसाब से इंटरस्ट चुकाना होगा या एप्रल से वास्तविक टेक्स पेमेंट की तारीक तक उसे टेक्स चुकाना होगा सेक्शन 234C के तहट एडवांस टेक्स इंस्टॉल्मेंट्स पेमेंट के डिफॉल्टस पर बयाच लगाया चाता है आपको बताते कि टेक्स पेमेंट को जून सितंबर दिसंबर और मार्च की पंदरवी तारीक तक एडवांस टेक्स का 15%, 45%, 45% और 100% का पेमेंट करना होता है अगर एडवांस टेक्स पेमेंट में कमी रहती है तो उसे तिमाही में 3% का इंटरस्ट लगता है